Hello everyone, I am doctor Kanishka Kaushik, welcome you all on Toppers Stop. So कल हमने Israel और Palestine के जो कॉन्फ्लिक्ट हो रहे हैं उनका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखा। आज हम सभी prelims के पॉइंट उससे रिलेटेड डिस्कस करेंगे, जिसमें पहले हम इन अकॉर्ड्स को डिस्कस करेंगे, उसके बाद जियोपॉलिटिकल जितनी भी मैप लोकेशंस है उनको डिस्कस करेंगे, एथनिक ग्रुप्स को, एंड एट द एंड हम Previous year questions को डिस्कस करेंगे जो इस तरीके के टॉपिक से आपसे पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जा सकते हैं। तो मेक श्योर कि आप हमारे Telegram channel को ज़रूर ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और उसी के साथ लेजिस्लेटिव काउंसिल जो अब West Bank में बनने की तैयारी हो रही है उसकी मैप बेस्ड वीडियो मैं आज शाम को लेके आ रही हूँ, वो ज़रूर देखिएगा। पॉलिटी पर्सपेक्टिव से वो बहुत ज़्यादा आपकी इंपॉर्टेंट है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फर्स्ट जो है वो Abraham accord से शुरू करेंगे। Abraham accords हमने पहले क्यों लिया, क्योंकि 2019 और 2020 के बीच में, 2019 2018 से जो है वो ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ के अंदर चल रहा था कि जैसे Israel और Palestine के इश्यूज हुआ करते थे, तो Abraham accords को मेडिएट किस तरीके से किया गया, क्यों किए गई ये चीज़ें, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे सबसे पहले Abraham accords में हम देखते हैं कि किसके बीच में साइन हुआ था। कंट्रीज आर इंपॉर्टेंट. अगर आप कंट्रीज के बीच कंफ्यूज हो जाते हैं कि किस कंट्री के बीच कौन सा एग्रीमेंट हुआ है और छोटा सा मिस्टेक कर देते हैं तो आपका क्वेश्चन वहीं पे गलत हो जाता है, ठीक है। और कौन सी कंट्री के साथ कब जो है कौन सा एग्रीमेंट किया गया था, पहले कौन सी आती है, बाद में कौन सी आती है, ये आपको prelims के लिए याद रखना ज़रूरी है और उसी के साथ इंटरव्यू के लिए भी। तो Abraham accords जो है वो Israel, यूएई और बहरीन, इन तीनों कंट्रीज के बीच में हुआ था। क्यों हुआ? क्योंकि धीरे धीरे जो अरब कंट्रीज है वो Israel के करीब आने लगी थी, जिसमें कि पहले हम देखते हैं कि फर्स्ट अरब कंट्री जो थी जिसको कि हमने देखा था कि जिसने Israel को सबसे पहले रिकॉग्नाइज भी किया था, वो कौन सी थी? 1979 के अंदर इजिप्ट थी, जो कि एक अरब कंट्री थी, ठीक है। जब 1979 के अंदर इजिप्ट ने रिकॉग्नाइज किया Israel को, तो वहाँ पे बहुत बुरी तरीके की सिचुएशंस हुई कि अपने प्राइम मिनिस्टर के अगेंस्ट ही लोग हो गए थे कि आप कैसे ज्यूज़ को इतनी ज़्यादा वैल्यू दे सकते हैं। उसी के साथ जो है जब देखा कि 1971 में इजिप्ट को उसकी जो भी एक्वायर्ड टेरिटरी थी जो कि Israel ने कर रखी थी वो वापस मिल गई और इन दोनों के रिलेशन जो थे वो गुड टर्म्स में चलने लग गए थे। तो 1994 में जॉर्डन जो था उसने एक इनिशिएटिव लिया और Israel को रिकॉग्नाइज किया। जॉर्डन और इजिप्ट के जब अच्छी तरीके से रिलेशन बनने शुरू हो गए तो कुछ अरब कंट्रीज़ ने ये देखा कि अगर हमें ईरान का बढ़ता हुआ इन्फ्लुएंस जो है वो रीजनल के अंदर उसको काउंटरैक्ट करना है तो हमें Israel के साथ मिलके चलना होगा, क्योंकि Israel जो है वो टेक्नोलॉजी बेसिस पे भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और Israel ने जितनी डेवलपमेंट की है अरब कंट्रीज़ को उनका साथ चाहिए था टू काउंटरैक्ट ईरान, ठीक है। इस वजह से Abraham अकॉर्ड जो था वो शुरू किया गया था। कब किया गया? 2018-19 के टाइम पीरियड के बीच में किसके थ्रू जो है ये कराया गया था। तो ऑब्वियसली बात है कि इसराइल जो है उसके साथ एक कंट्री जो हमेशा खड़ी रहती है वो है यूएस। तो ये Abraham अकॉर्ड का जो मेडिएशन किया गया था वो भी यूएस के थ्रू ही किया गया था। तो जब दो अरब कंट्रीज 1979 और 1994 में that is Egypt और जॉर्डन जो है वो अरब इसराइल डील रिकॉग्नाइज कर चुकी थी और फर्स्ट अरब इसराइल डील हुई भी थी, तो उसके बाद जो है और अरब कंट्रीज ने सोचा कि अब हम भी जो है इसमें इनिशिएटिव लेते हैं। इस वजह से Abraham accords किया गया। किसके बीच किया गया? इसराइल, यूएई और बहरीन के बीच किया गया। और किसके थ्रू मेडिएट कराया गया? तो यूएस के थ्रू कराया गया। ये आपके prelims के पॉइंट हो गए, ठीक है। अब जो मेन रीज़न था वो क्या किया गया कि ईरान को काउंटरैक्ट करना था, ये आपका मेन पॉइंट है, ये आपको भूलना नहीं है। बट रीज़न क्या दिया गया कि क्यों हम इस तरीके का जो है वो कोलैबोरेशन कर रहे हैं, तो ये कहा गया कि जो अभी हमारे न्यूज़ के अंदर भी है Al-Aqsa mosque जो है उसमें हम सभी मुस्लिम वर्ल्ड के मुस्लिम्स को अलाउ कर रहे हैं कि वो आ सकते हैं, विजिट कर सकते हैं। Al-Aqsa mosque जो है वो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? देखिए अभी तो हमें पता ही है कि कॉन्फ्लिक्ट में उसका पार्टिसिपेशन हो रहा है, जब से जो है वो रमज़ान शुरू हुए थे वहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट का एरिया बन गया था मॉस्क को रिलेट, मॉस्क को लेके, क्योंकि कोविड सिचुएशन में उसको बंद भी कर दिया गया था। बट यहाँ पे क्या कहा गया कि Al-Aqsa mosque जो है वो थर्ड होलीएस्ट प्लेस है फॉर मुस्लिम्स, क्योंकि ये माना जाता है कि मोहम्मद जो थे, जो मक्का मदीना में रहा करते थे, अपनी नाइट जर्नी में वो अल्लाह के कहने पे मक्का से आए थे Al-Aqsa mosque के अंदर, और यहाँ पे वो सिक्सटीन से सेवनटीन सेंचुरी तक रहे, जब तक अल्लाह ने उनको दूसरी जगह जाके प्रेयर्स करने को नहीं कहा, तो तब तक इन्होंने यहाँ पे प्रेयर्स की। इस वजह से मक्का मदीना जो है वो फर्स्ट प्लेस पे और जो थर्ड प्लेस पे है वो होलीएस्ट प्लेस में आता है Al-Aqsa mosque. तो यहाँ पे इस तरीके से Abraham accords के अंदर मुस्लिम्स को अलाउ किया गया कि आप आके इसराइल के अंदर विजिट कर सकते हैं, ठीक है। ये हो गया हमारा Abraham अकॉर्ड से रिलेटेड। ईरान वाला पॉइंट आप नहीं भूलेंगे। दूसरा जो है वो आता है ओस्लो पीस अकॉर्ड्स, ठीक है। ओस्लो पीस अकॉर्ड्स हमने कल भी डिस्कस किया था, कब शुरुआत की गई थी? 1993 में की गई थी। क्यों की गई थी? क्योंकि जब इसराइल नेशन बन गया था तो इजरायली प्राइम मिनिस्टर को ये फील हुआ कि पैलेस्टीन के साथ जो हो रहा है वो गलत हो रहा है, उनके भी राइट्स को रिकॉग्नाइज करने की ज़रूरत है, तो इस वजह से ओस्लो अकॉर्ड की शुरुआत हुई थी। बट ये चीज़ जो ये सेकुलरिज्म था ये एक्सट्रीमिस्ट को पसंद नहीं आया था, जिसकी वजह से हमास ग्रुप बना और फिर इस तरीके की टेररिस्ट एक्टिविटीज़ और ज़्यादा होने लगी, ठीक है। तो Oslo accords जो है वो दो टर्म्स में हुए थे, पहले हुआ था ओस्लो वन और फिर हुआ था ओस्लो टू। ओस्लो वन जो फर्स्ट पीस डील थी जिसको कि 1993 में किया गया था। अब यहाँ पे आपको दो prelims के फैक्ट याद रखने हैं कि 1993 में जो ओस्लो वन अकॉर्ड हुआ था उसको क्या नाम दिया गया था और ओस्लो टू अकॉर्ड जो 1995 के अंदर हुआ, दो साल बाद हुआ, उसको क्या नाम दिया गया। तो ओस्लो वन जो 1993 के अंदर हुआ था उसको डिक्लेरेशन ऑफ प्रिंसिपल्स कहा गया। देखिए इसको आप कैसे याद करेंगे कि जब हम कोई भी चीज़ जो है वो शुरुआत करते हैं तो हम अपनी ज़िंदगी के कुछ उसूल बनाते हैं, प्रिंसिपल्स बनाते हैं। तो जब हम पीस की, शांति की तरफ जाते हैं तो कुछ उसूलों को लेकर चलते हैं। इस वजह से पहला जो ओस्लो अकॉर्ड हुआ उसमें प्रिंसिपल्स को डिक्लेयर किया गया 1993 के अंदर। और ओस्लो टू जो हुआ वो कब हुआ, 1995 के अंदर हुआ, जिसके अंदर इजरायली पैलेस्टीनियन इंट्रीम एग्रीमेंट हुआ कि किस तरीके से हम इस पीस को जो है वो आगे लेके जाएंगे। तो ये दोनों ईयर्स को, दोनों अकॉर्ड्स और दोनों अकॉर्ड्स के नाम जो है वो आपको याद रखने हैं prelims के लिए, ठीक है। अब आपको क्या याद रखना है कि ये जो इंटरिम एग्रीमेंट हुआ था वो कौन से एरियाज के लिए हुआ था। तो जो हमेशा से डिस्प्यूटेड एरिया है West Bank और Gaza strip, उससे रिलेटेड जो है ये एग्रीमेंट हुआ था, ये याद रखना है। अब आप ये सोचेंगे कि जो जेरूसलम था, जब West Bank और जब कंट्रीज जो थी वो बनाई गई थी, मतलब इसराइल को जो है वो 53% दे दिया गया, 47% जो है वो पैलेस्टीन का एरिया बना दिया गया था। तो जब भी आपने देखा था कल की हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की वीडियो में कि जो जेरूसलम था उसको इंटरनेशनल कंट्रोल के अंदर रखा गया था कि जो भी रेगुलेशन होगी वो इंटरनेशनल लेवल पे होगी। तो यहाँ पे भी जो है अकॉर्ड्स बने, उसमें West Bank और Gaza strip के ऊपर तो एग्रीमेंट किया गया, बट जो जेरूसलम का क्वेश्चन था उसको अनडिसाइडेड छोड़ दिया गया था इस अकॉर्ड के अंदर। और ये आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाएगा क्योंकि आपसे एग्जाम में डायरेक्टली पूछी जा सकते हैं कि एग्रीमेंट वो नहीं, एग्रीमेंट फोर जो है वो Gaza Strip, West Bank and Jerusalem, तो आपको पता होना चाहिए कि जेरूसलम जो था वो इसके अंदर इंक्लूड नहीं था, ठीक है। और यहाँ पे जो है अब जो देखा गया कि ये जो अकॉर्ड साइन हुए थे उसमें क्या हुआ था, शांति करनी थी। तो अभी हमने क्या देखा था कि जो West Bank के अंदर जो है वो इसराइल था वो अपनी परमानेंट सेटलमेंट बनाने लग गया था और गवर्नमेंट का डायरेक्टली और इनडायरेक्टली सपोर्ट मिल रहा था। और उसमें मैंने आपको क्या बताया था कि जब सेटलमेंट बनाई गई थी तो सेटलमेंट के अगेंस्ट जो है वो बड़ी बड़ी दीवारें बना दी गई थी और यहाँ पे ट्रूप्स लगा दी गई थी कि कोई भी जो अटैक है वो ना हो सके। तो ये जितनी भी ट्रूप्स यहाँ पे लगाई गई थी West Bank के एरिया के अंदर, इनको विड्रॉ कर लिया गया अकॉर्ड के अंदर, क्योंकि अब इनको क्या चाहिए थी, शांति चाहिए थी। तो ये ओस्लो पीस अकॉर्ड के अंदर हुआ था, ठीक है। तो ये दोनों अकॉर्ड्स अब हमने देख ली। अब हम देखते हैं कि मैप बेस्ड कौन कौन से क्वेश्चंस आपके हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए अब डिस्कस करते हैं कि कैसे मैप बेस्ड चीज़ें जो है वो आपको पता होनी चाहिए इसराइल से रिलेटेड और पैलेस्टीन से रिलेटेड। तो ये जो एक मेन मैप है इसको हम लेके चलेंगे और इससे रिलेटेड जो चीज़ें हैं उनको हम फर्दर सब्सिक्वेंट मैप से करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो मेन मैप है उसमें आप देखिए कि आपको यहाँ पे सामने इसराइल दिखाई दे रहा है। इसराइल में अब आपको मैप में देखना है कि West Bank और जो Gaza strip है वो किस जगह सिचुएटेड है, और जो Gaza strip है या फिर जो West Bank है उसके साथ कौन सी एक नेचुरल वाटर बॉडी या फिर जो है कौन सी फिजियोलॉजिकल कंडीशन प्रेजेंट है, ये सारी चीज़ें आपको सॉरी फिजिकल कंडीशंस प्रेजेंट है ये आपको देखनी है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम Gaza strip की ही बात कर लेते हैं तो आप देख रहे होंगे कि Gaza strip जो है वो बिल्कुल मेडिटेरियन सी से लगती हुई है। देखिए क्वेश्चन का जो फॉर्मेशन होता है वो इसी तरीके से होता है कि जो चीज़ें जो थी वो न्यूज़ के अंदर थी, उससे लगती जो चीज़ है उससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और मेडिटेरियन सी से रिलेटेड तो क्वेश्चंस इतने ज़्यादा फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं कि क्या बॉर्डर कंट्रीज है, अभी हम आगे उनको डिस्कस भी करेंगे। तो गाज़ा से आपको ये चीज़ रिलेटेड याद रखने है कि Gaza strip के साथ कौन सा जो है वो फिजिकल लोकेशन प्रेजेंट है, तो मेडिटेरियन सी जो है वो प्रेजेंट होगी। ये फर्स्ट आपका पॉइंट यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। अब आप देखेंगे कि अगर हम इसराइल के नीचे की तरफ जाते हैं तो ये जैसे हमें अपने इंडिया के तरीके से थोड़ी सी दिखाई दे रही है झलक, तो ये बिल्कुल मिल रहा है थोड़ा सा पॉइंटेड जाके रेड सी पे, ठीक है। तो आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर्म हो जाएगा वो किससे हो जाएगा, रेड सी से रिलेटेड हो जाएगा, जिसको अभी हम देखेंगे, ठीक है। वहीं पे अब जो क्वेश्चन बनता है वो ये बनता है कि इसराइल जो है वो उसकी नेबरिंग कंट्रीज कौन कौन सी है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए चार नेबरिंग कंट्रीज है और उसी के साथ पैलेस्टीन एक्वायर्ड जो भी टेरिटरीज है वो हो जाएंगी। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या हो गया, इजिप्ट हो गया, सेकेंड जॉर्डन हो गया, तीसरा हो गया आपका सीरिया और फोर्थ हो गया लेबनान। तो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा कि टोटल फोर कंट्रीज जो है वो इसराइल को बॉर्डर करती है। तो इससे आप इजीली जो है वो इस चीज़ को डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। अगर आपको ऑप्शंस में दे दिए जाते हैं ऑप्शंस की कौन कौन सी कंट्रीज जो है वो बॉर्डर करती है या नहीं करती है। अगर आप पीसीएस के लिए या UPSC के लिए जा रहे हैं तो ये क्वेश्चन जो है वो इंपॉर्टेंट कैटेगरी ऑफ क्वेश्चंस में आता है। अभी हम देखेंगे भी Previous year questions को। तो चार जो है आपकी कंट्रीज हो गई Egypt, Jordan, Lebanon and Syria. Map जो है वो मैं आपको इस वजह से दिखा रही हूँ क्योंकि मैप बेस अगर आप चीज़ों को याद रखते हैं, इमेज जो होती है वो आपके दिमाग में अच्छी तरीके से बनती है। पीडीएफ इसकी मैं Telegram चैनल पर डालूंगी ही, आप वहाँ पे इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो इजिप्ट हो गया, जॉर्डन हो गया, सीरिया हो गया, लेबनान हो गया। अब हम बात कर रहे हैं पैलेस्टीन की। तो पैलेस्टीन की जो है वो दो टेरिटरीज इसराइल के साथ लाई करती है, वो हो जाता है first West Bank and second कौन सा हो गया, Gaza strip हो गया, जो अभी कॉन्फ्लिक्ट के अंदर भी है और न्यूज़ के अंदर भी है। अब एक चीज़ जो है जो आपको लगेगा कि क्या मतलब कि ऑप्शंस में आप इन कंफ्यूज हो सकते हैं, वो ये हो सकते हैं कि देखिए इसराइल जो है वो मैरीटाइम बॉर्डर जो है वो साइप्रस के साथ भी शेयर करती है। अब यहाँ पे ये हो सकता था कि अगर आपको ये पॉइंट ना पता होता, आप सिर्फ ऐसे मैप बेस पे करके चले जाते चीज़ों को, तो आप इन चारों कंट्रीज़ को देखते और अगर साइप्रस जो है वो होता ऑप्शन में तो आप उसको नहीं मार्क करते। तो इस वजह से आपको पता होना चाहिए कि मैरीटाइम बॉर्डर जो है वो साइप्रस के साथ भी इसराइल फॉर्म करता है। और टोटल एरिया अगर हम देखते हैं स्टेट का कि कितना वो ऑक्यूपाई करता है, तो 20,072 किलोमीटर स्क्वायर का एरिया जो है वो इसराइल टोटल करता है, जो कि two third size of Belgium है और स्लाइटली लार्जर है US state of New Jersey से। तो ये वाला मैप जो है वो आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम इसके अंदर इस वाले मेन मैप में छोटी छोटी जो चीज़ें हैं उनको डिस्कस करेंगे जो अभी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक चीज़ और आप देख लीजिए कि अमेरिका और फ्रांस से रिलेटेड आज ही एक न्यूज़ आई थी जिसमें कि सीज़ फायर से रिलेटेड जो है वो चीज़ें की गई थी। तो बिडेन जो है वो फ्रांस के प्रेसिडेंट के अगेंस्ट खड़े हो गए हैं सीज़ फायर रिलेटेड ऑप्शन जो भी उनका कॉन्फ्लिक्ट है उससे रिलेटेड। तो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि जो सीज़ फायर लाइन है वो कहाँ पे है। तो देखिए ये वाली जो आप डॉटेड लाइन यहाँ पे देख रहे हैं, ये वाली जो लाइन होगी ये क्या है, ये सारी सीज़ फायर लाइन है जो कि डिफरेंट डिफरेंट एरिया में, जैसे कि हमने यहाँ पे Gaza strip में देखी, West Bank में देखी और गोलन हाइट्स में देखी। तो यहाँ पे तीन सीज फायर लाइंस एग्जिस्ट करती है। फर्स्ट गोलन हाइट्स और ये सी ऑफ गैलीली जिसको अभी हम डिस्कस करेंगे, West Bank पे और उसी के साथ गाजा पे, ठीक है। तो अब चलिए और मैप्स को डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे जो है हम सबसे पहले गोलन हाइट्स को ही करते हैं क्योंकि 2019 में अमेरिका जो था वो फर्स्ट ऐसी कंट्री बना था जिसने कि गोलन हाइट्स को इसराइल की टेरिटरी की तरीके से रिकॉग्नाइज किया था, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा डिटेल में देखते हैं इसको। अब आप ये देखिए गोलन हाइट्स में जो हमने सीज फायर लाइन देखी थी तो यहाँ पे भी आप डॉटेड फॉर्म में देख रहे हैं, ये वाली जो लाइन है ये इस तरीके से जा रही है बिल्कुल इसराइल और गोलन हाइट्स के बीच में, ये सीज फायर लाइन है। अब आप यहाँ पे एक न्यू फिजिकल कंडीशन देखेंगे कि सी ऑफ गैलीली जो है उससे सीज फायर लाइन क्रॉस होती जा रही है, इस वजह से सी ऑफ गैलीली जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। अभी मैं आगे आपको क्वेश्चंस भी दिखाऊंगी और सी ऑफ गैलीली को भी डिस्कस करेंगे। पहले करते हैं गोलन हाइट्स को। तो देखिए गोलन हाइट्स इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि उसको ऑक्यूपाई करने के लिए इतना ज़्यादा इसराइल जो है वो आतुर रहता है कि जल्दी से जल्दी हम गोलन हाइट्स को रिकॉग्नाइज कर ले कि वो हमारी टेरिटरी है। तो ये देखिए कि ये वाला जो आप येलो पोर्शन देख रहे हैं जो कि लाइट येलो कलर का है, ये 1967 के अंदर सारा एरिया इसराइल ने ऑक्यूपाई कर लिया था। और ये जो आप थोड़ा सा डार्क ब्राउन कलर का एरिया देख रहे हैं ये है area of separation. Area of separation किससे? सीरिया से, क्योंकि सीरिया जो है वो एक अरब कंट्री है और यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं कि किस तरीके से इसराइल अपने आप को सीरियन अटैक से या फिर सीरिया से कोई भी मूवमेंट होने से बचा सकता है, ठीक है। तो गोलन हाइट्स को एक बार देख लेते हैं, या आपने मैप में देख लिया। तो देखिए यूएस जो था उसने 2019 के अंदर फर्स्ट कंट्री बना जो कि इजरायली सोवरेनिटी को रिकॉग्नाइज करता है गोलन हाइट्स के ऊपर अंडर इट्स यूएस पॉलिसी। तो ये आपका फर्स्ट prelims का पॉइंट हो गया। आपसे डायरेक्टली जो है वो वन लाइनर फैक्ट में पूछा जा सकता है कि कौन सी कंट्री जो है वो इस गोलन हाइट्स को रिकॉग्नाइज करती है, ठीक है। कैसे इसकी शुरुआत हुई थी, तो गोलन हाइट्स जो था सीरिया से 1967 के कॉन्फ्लिक्ट के अंदर इसराइल के थ्रू कैप्चर किया गया था। अब यहाँ पे आपको दो चीज़ें याद रखनी है कि कैप्चर कब किया गया था और एनेक्स कब कर लिया था। तो कैप्चर किया गया था 1967 के अंदर और 1981 के अंदर जो है इसको टोटली एनेक्स कर दिया गया था। बट यहाँ पे आपको एक चीज़ याद रखनी है कि जैसे अभी हमने देखा कि 2019 के अंदर फर्स्ट टाइम अमेरिका जो है उन्होंने इसको रिकॉग्निशन दिया है। जब ये एनेक्सेशन किया गया 1981 के अंदर कोई भी इंटरनेशनल रिकॉग्निशन जो है वो इस एनेक्सेशन को नहीं दिया गया था। इवन बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म जो है इस चीज़ का किया गया था। 1967 के अंदर जब गोलन हाइट को कैप्चर किया गया, उसी के साथ इसराइल ने West Bank को, ईस्ट जेरूसलम को और Gaza strip को भी सिक्स डे वॉर के अंदर कैप्चर कर लिया था, जो कि कल आपने मैंने जो पूरी हिस्ट्री रिलेटेड वीडियो बनाई है, अगर आपने अब तक वो नहीं देखे तो जाके देख लीजिए ताकि आपका सारा बैकग्राउंड जो है वो क्लियर हो जाए। तो 1967 के अंदर ये सारे वाली जो, ये सारे एरियाज जो थे वो कैप्चर कर लिए गए थे। अगेन जो है वो सीरिया ने ट्राई किया 1973 के अंदर मिडल ईस्ट वॉर के अंदर कि गोलन हाइट्स को रिटेक किया जा सके, बट सीरिया जो है वो इस चीज़ में हार गया था। और 1981 के अंदर इसराइल जो है उसने परमानेंटली एक्वायर कर लिया था गोलन हाइट्स को और ईस्ट जेरूसलम के अंदर, ठीक है। तो अब जो है गोलन हाइट्स इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, तो देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं मैप के अंदर, ये देखिए ये जो गोलन हाइट्स है ये वाला एरिया ऑफ सेपरेशन हमने देख लिया था जिसको अंड ऑफ जोन भी कहा जाता है। तो सीरियन मूवमेंट यहाँ पे ना हो सके इस वजह से इसराइल के अंदर ना हो सके, तो ये वाला एरिया जो है वो कैप्चर कर लिया। इसको आप किस तरीके से समझ सकते हैं कि जैसे जो हम ब्रिटिशर्स थे हमारी कंट्री में वो क्या क्या करते थे कि जो कोई भी एरिया वो अनेक्स किया करते थे उसके साइड में फोर्टिफिकेशन कर दिया करते थे ताकि कोई भी जो है वो एक्सटर्नल अटैक ना हो सके, पहले ही उस एरिया को प्रोटेक्ट कर लिया जाए। जैसे कि रशिया इन्वेजन से प्रोटेक्ट करने के लिए इंडिया को ब्रिटिशर्स ने ऐसी पॉलिसी अपनाई थी, तो यही वाली चीज़ जो है वो अपनाने के लिए ताकि इसराइल पे सीधा अटैक ना हो सके, ये वाला जो गोलन हाइट का एरिया है वो इसराइल ने ऑक्यूपाई कर दिया सीरिया से बचने के लिए, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट तो आपका ये हो गया। तो मॉनिटरिंग सीरियन मूवमेंट के लिए ये एक एक्सीलेंट पॉइंट है। उसी के साथ देखिए इसराइल जो है वो एक एडिड रीजन की कैटेगरी के अंदर आता है। तो जो रेन वाटर होता है गोलन कैचमेंट एरिया से वो जोर्डन रिवर जो है जिसको अभी हम आगे डिस्कस करेंगे, और जोर्डन रिवर जो है वो इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि सी ऑफ गैलीली से वो एसोसिएटेड है और सीज फायर लाइन से भी वो एसोसिएटेड है। तो गोलन कैचमेंट एरिया के अंदर जितना भी पानी आता है उसी के थ्रू जो है वो जोर्डन रिवर में वो रेन वाटर जाता है और पूरा इसराइल का एरिया जो है वो उससे फेड होता है या फिर पानी उनको मिलता है। और वहीं पे जो गोलन हाइट की लैंड्स है वो बहुत ही फर्टाइल है और वहाँ पे वोल्केनिक सोइल जो है वो प्रेजेंट है, जिससे कि वाइन यार्ड्स या फिर जो ऑर्चर्ड्स है या फिर कैटल को रेस करने के लिए ये चीज़ें यूज़ होती है, ठीक है। तो इस वजह से गोलन हाइट्स की वो इंपॉर्टेंस है। ये पॉइंट जो है आपके मेंस प्रोस्पेक्टिव से और इंटरव्यू प्रोस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट है तीनों के तीनों, ठीक है। अब बात करते हैं सी ऑफ गैलीली से, जिसमें अभी हमने देखा था कि सीज फायर लाइन जाती है और यही हमने गोलन हाइट्स को डिस्कस किया। गोलन हाइट्स क्या करती है, पानी आता है वहाँ पे बारिश का जो जोर्डन रिवर को फैट करता है। जोर्डन रिवर किसको फैट करती है, सी ऑफ गैलीली को करती है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इंटरलिंक करके चीज़ों को पढ़ेंगे। सी ऑफ गैलीली यहाँ पे आपकी आ गई जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी के अंदर आपकी आ जाएगी, ठीक है। अगर आप नॉर्मल वे में असलियत में देखते हैं तो वो इस तरीके से कुछ दिखाई देती है आपको sea of Galilee. Sea of Galilee अब कहाँ पे प्रेजेंट है, ये डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। यहाँ पे क्वेश्चन जो है वो दो तरीके से पूछे जा सकते हैं। एक हो सकता है आपका वन लाइनर फैक्ट जिसमें कि sea of Galilee present in, चार ऑप्शन आपको दे दिए जाएंगे, और दूसरा जो है वो आएगा मैच ऑफ द फॉलोइंग के पर्पज से। मैच ऑफ द फॉलोइंग में क्या होता है कि अगर आपको दो भी ऑप्शन पता है तो आप उसको सीधे तरीके से कर लेते हैं डिस्टिंग्विश, क्योंकि ऑप्शन इतने डिफिकल्ट नहीं होते आपके पास। तो आपको पता होना चाहिए कि सी ऑफ गैलीली जो है वो नॉर्दर्न Israel में प्रेजेंट है, जो कि ऑक्यूपाइड गोलन हाइट्स के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है। तो गोलन हाइट्स वाला एरिया भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि नेचुरली तो वहीं प्रेजेंट है बट ऑक्यूपाइड करके नॉर्दर्न Israel के एरिया के अंदर आ जाती है। और सी ऑफ गैलीली जो होता है वो बेसिकली अंडरग्राउंड स्प्रिंग से फेड किया जाता है, बट मेजर सोर्स जो उसका क्या है, जॉर्डन रिवर है। ये आपका दूसरा पॉइंट हो गया। जैसे कि अब यहाँ पे मैच ऑफ द फॉलोइंग किस तरीके से आ जाएगा कि आपको जो है एक रिवर दे दी जाएगी और वो जो रिवर है वो कौन सी बॉडी को फेड कर रही है, ये वाला ऑप्शन आपका आ जाएगा। तो इस तरीके से आपके दो क्वेश्चन यहाँ पे prelims के हो जाएंगे, ठीक है। अब हमने क्या देखा था फर्स्ट वाले मैप में कि इसराइल जो है वो बिल्कुल नीचे की तरफ से, ये देखिए कि ये वाला जो पोर्शन है ये कहाँ पे मिलता है, रेड सी पे। तो अब आपका रेड सी भी जो है वो इंपॉर्टेंट हो गया। अब रेड सी से रिलेटेड आपके क्या क्वेश्चन हो सकते हैं? फर्स्ट क्वेश्चन तो आपका यही बनता है कि नेबरिंग कंट्रीज कौन सी है रेड सी की। तो यहाँ पे फर्स्ट सऊदी अरेबिया आ जाता है, सेकंड इज यमन आ जाता है। सऊदी अरेबिया और जो यमन आता है, अब दूसरा क्वेश्चन आपका क्या बनेगा कि रेड सी के ईस्टर्न शोर में कौन सी कंट्रीज है और वेस्टर्न शोर में कौन सी कंट्रीज है। तो सऊदी अरेबिया और यमन जो है वो eastern shore of Red Sea में आएंगी। वहीं पे अगर हम वेस्टर्न शोर की बात करते हैं तो Egypt, Sudan, Eritrea and Djibouti, ये चारों कंट्रीज आएंगी। तो आपको ये वाला जो रेड सी का क्वेश्चन है वो किस तरीके से करना है कि ईस्टर्न शोर में कौन सा है, वेस्टर्न शोर में कौन सा है और टोटल कितनी कंट्रीज है जो कि रेड सी के नेबर करती है। और उसी के साथ आप इसराइल को कहाँ पे देखेंगे, नॉर्दर्न एरिया में देखेंगे। तो ये टोटल जो है वो सेवन कंट्रीज आपकी हो गई। अब बात आती है कि सबसे smallest coast line Red Sea का और सबसे लार्जेस्ट कोस्ट लाइन जो है वो किसकी है। तो अगर आप गूगल करेंगे तो आपको गूगल पे मिलेगा कि रेड सी की जो लार्जेस्ट कोस्ट लाइन है वो इथियोपिया की है, जो कि गलत होगा। आपका जो लार्जेस्ट कोस्ट लाइन है वो किसकी है, सऊदी अरेबिया की है रेड सी से। और अगर हम स्मॉलेस्ट कोस्ट लाइन की बात करते हैं तो यही वाला हमारा मेन टॉपिक आ गया कि इसराइल जो है वो यहाँ पे सबसे छोटा कोस्ट लाइन शेयर करता है। तो ये दोनों पॉइंट्स आप अपने prelims के लिए याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमने क्या देखा था कि देखिए यहाँ पे जो इसराइल का इधर का एरिया था और जो हमने ये Gaza strip देखी थी वो किससे मिल रही थी, मेडिटेरियन सी से मिल रही थी, ठीक है। तो मेडिटेरियन सी हमें पढ़नी ज़रूरी है। टोटल 21 कंट्रीज जो है वो मेडिटेरियन सी से जुड़ी होती है और मेडिटेरियन सी जो है वो प्रीवियसली कई बार पूछी जा चुकी है। तो हो सकता है कि ना पूछी जाए बट फिर भी जो है वो आपको अच्छे तरीके से करके जानी है। तो टोटल 21 कंट्रीज जो है यूरोपियन कंट्रीज़ वो यहाँ पे लाई करेंगी। ये वाले जो है ये नाम वाइज भी मैंने दे रखे हैं, नेम वाइज दे रखे हैं, और उसी के साथ यहाँ पे आप मैप को भी देख लेंगे। अब यहाँ पे एक आपको क्या चीज़ देखनी है कि लार्जेस्ट जो वो कोस्ट लाइन है वो कहाँ पे है, तो ग्रीस जो है वो लार्जेस्ट कोस्ट लाइन बताई जाती है मेडिटेरियन सी की। क्यों बताई जाती है? क्योंकि आप ये देखिए कि ये भी तो बड़ी है, ये भी तो बड़ी है, ये और भी, ये भी बड़ा हो गया। तो ग्रीस को क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि ग्रीस जो है ना उसमें बहुत सारे आइलैंड्स प्रेजेंट है, इस वजह से जो है वो ग्रीस की कोस्ट लाइन सबसे बड़ी मानी जाती है मेडिटेरियन सी से, ये आपको याद रखना है, ठीक है। उसी के साथ कौन कौन से आइलैंड्स प्रेजेंट है एक बार वो मेडिटेरियन सी से रिलेटेड पढ़ लीजिएगा। अब एक Prelims का फैक्ट आपको और याद रखना है, हमने अगर मेडिटेरियन सी की बात की है तो ग्रीस की कोस्ट लाइन जो है वो सबसे बड़ी है, that is 13,676 kilometre, ठीक है। वहीं पे अगर हम बात करते हैं कि वर्ल्ड में सबसे बड़ी कोस्ट लाइन किसकी है लार्जेस्ट किसी भी सी बॉडी से, तो यहाँ पे आंसर आपका क्या होगा, कनाडा आ जाएगा। कनाडा का जो कोस्ट लाइन होता है वो वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट होता है, that is two lakh forty three thousand zero forty two kilometre, जिसमें कि मेनलैंड कोस्ट और जो भी ऑफशोर आइलैंड्स होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं। और उसी के बाद जो है आपका क्या आ जाता है, कनाडा आ गया, फिर क्या हो जाता है इंडोनेशिया की कोस्ट लाइन आ जाती है, फिर आती है रशिया की कोस्ट लाइन, यूएस की और चाइना की, ठीक है। तो ये वाला जो सीक्वेंस है ये आप अपने Prelims के लिए ज़रूर ज़रूर करेगा, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। अब जो है वो नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन जो यहाँ पे Prelims के बन सकते हैं, जो आपने देखे भी होंगे पीसीएस में ये क्वेश्चन बहुत जनरली पूछे जाते हैं और UPSC में भी पूछे जाते हैं कि आपको एथनिक ग्रुप या फिर ट्राइब दे दी जाती है और पूछा जाता है कि वो ट्राइब या फिर जो एथनिक ग्रुप है वो किस एरिया में मिलता है हमें देखने को मिल, ठीक है। तो अगर हम अभी इसराइल और पैलेस्टीन की बात करें तो हमें पता होना चाहिए कि कौन कौन से एथनिक ग्रुप वहाँ पे देखने को मिलते हैं। और अभी मैं आपको क्वेश्चन भी दिखाऊंगी इससे रिलेटेड जो प्रीवियसली 2019 या टू या 2020 में जो है वो क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसराइल के अंदर जो है वो सबसे पहले ज्यूइश पीपल जो है जिसको लेके ही सारा जो कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है वो है, फिर इजरायली ज्यूज आ जाते हैं, अरब सिटीजन्स ऑफ इसराइल आ गए, बेटे इसराइल आ गए, इजरायलीज आ गए, यमनित ज्यूज हो गए, ड्रूज इन इसराइल हो गए, बैने इसराइल हो गए। तो यहाँ पे देखिए ये नहीं है कि मतलब वो इसराइल लिख के देंगे ऐसे तो आपको क्लियर हो जाएगी चीज़, यहाँ पे ड्रूज लिख के दे देंगे, बेन बैने जो है वो लिख के दे देंगे। फिर इथियोपियन ज्यूज इसराइल के अंदर आ जाते हैं, अस्कनेजी ज्यूज आ जाते हैं, अस्कनेजीज जो है वो खाली आपको लिख के दे दिया जाएगा। आइसीरियंस जो है, नेगेव हो गए, इजरायली अमेरिकन्स आ जाते हैं। हमने देखा था ना कि किस तरीके से जो है वो अमेरिकन ज्यूज को अपनी तरफ लेने के लिए ब्रिटिशर्स ने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में ये ट्रिक्स खेली थी। उसी के साथ जो है कर्केशियंस हो गए या फिर मिर्जाई ज्यूज हो गए या अर्मेनियंस हो गए, ठीक है। तो ये सारे ही एथनिक ग्रुप जो है आपको याद रखने हैं, पीडीएफ में आपको ये कंटेंट मिल जाएगा, दो तीन बार रिवाइज करेंगे इजीली आपको हो जाएगा। और वहीं पे अगर हम इजरायली Palestine conflict के अंदर पैलेस्टीन के अंदर देखते हैं कौन कौन से एथनिक ग्रुप मिलते हैं। अब देखिए 2020 में जो है वो इसराइल का एथनिक ग्रुप पूछ रहा था, हो सकता है आपकी बार आपसे पैलेस्टीन का पूछ ले क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट के अंदर भी है। तो पैलेस्टीनियंस हो गए, अरब हो गए, अरब सिटीजन्स ऑफ इसराइल है, इजरायली ज्यूज हो गए, सेमेट्रियंस हो गए, अरब क्रिश्चियंस है, पैलेस्टीनियन क्रिश्चियंस है, Arab Jews, Afro Palestinian, Semitic people जो है। याद रखिएगा कि देखिए जहाँ पे ज्यूस ज्यूस आ रहे हैं ना, उनको थोड़ा अवॉइड कीजिएगा, जो इस तरीके के नाम दे रखे हैं कि जिसमें मतलब कि जो स्टूडेंट है वो कंफ्यूज हो कि यार ये कहाँ का ट्राइब है या एथनिक ग्रुप है। तो इस तरीके की चीज़ें आपको पढ़नी है। इजराइलेट्स हो गया, इजराइलिस हो गया, मिजराही ज्यूस हो गया, फिलिस्तीन्स हो गया, या फिर पैलेस्टीन्स इन जोर्डन हो गया, ड्रूज हो गए, हनाजीरा हो गए, पैलेस्टीनियन अमेरिकन हो गए। तो ये सारे एथनिक ग्रुप आपको करने हैं। ये अभी तक हमने प्रीलिम के फैक्ट्स देखे, अब आते हैं क्वेश्चंस के ऊपर। ये सारे क्वेश्चन जो है वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है 2020 के। तो आपको जो है इस वजह से मैं दिखा रही हूँ ताकि आपको क्लियर आइडिया हो जाए जितना अभी तक आपने पढ़ा है कि किस तरीके से आपको एग्जाम में जो है इन चीज़ों को करके जाना है, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे आप मैच ऑफ द फॉलोइंग को ही देख लीजिए कि जो अभी हमने गैलीली लेक, लेक के बारे में पढ़ा, तो यहाँ पे देखिए कि ये तो इंडिया वाइज है बट आपसे ये जो है इंटरनेशनल लेवल पे भी पूछा जाता है। तो जैसे साला लेक जो है, बदहल लेक है, लोकटक लेक है या फिर कलीवली लेक है, इन चारों को दे दिया गया और आगे लोकेशन दे दी गई। इसी तरीके का क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। एक बार वीडियो को पोस्ट करके इसको अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिए। ओके डन। तो यहाँ पे जो है वो सही ऑप्शन क्या है आपका, ए है। साला लेक जो है मतलब कि ये वाला ऑप्शन जो है वो आपका सही हो गया। साला लेक जो है वो अरुणाचल प्रदेश के अंदर आपकी लाई करती है। उसी के साथ बदकल लेक जो है वो बदकल विलेज इन हरियाणा के अंदर मिलती है। लोकटक लेक जो है वो इंपॉर्टेंट है आपके इन्वायरमेंट प्रोस्पेक्टिव से भी, मणिपुर के अंदर मिलती है। और कलीवली लेक कहाँ पे मिलती है आपको, तमिलनाडु के अंदर मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो मैं बात कर रही थी आपको कि अगर कोई एरिया जो है वो कॉन्फ्लिक्ट के अंदर है या फिर न्यूज़ के अंदर, उससे रिलेटेड जो है उसकी मेजर सिटीज़, कौन सा प्रोडक्शन वहाँ पे मिनरल का होता है, किस तरीके का फ्लोरा फोना वहाँ पे मिलता है, कौन सी फिजिकल नेचुरल बॉडीज़ वहाँ पे प्रेजेंट है, कौन सा माउंटेन प्रेजेंट है, कौन सी लेक्स प्रेजेंट है, ये सारी चीज़ें आपको रट लेनी है अच्छी तरीके से। तो यहाँ पे जैसे कि कंट्री से रिलेटेड आयरन और प्रोड्यूसिंग एरिया पूछ लिया कि कजाकिस्तान, यूक्रेन, जर्मनी और फ्रांस दे दिया, जो कि आपका इंटरनेशनल लेवल के क्वेश्चंस के अंदर गया, वर्ल्ड ज्योग्राफी में आ गया मतलब मेजरली। तो फिर कारागंडा, क्रिवोई, रैग, नॉर्मेदी, पायरिन्स। अब यहाँ पे आप इस चीज़ को कैसे करेंगे, जो मैंने आपको बुक बताई थी कि ये जो अरियंत की या फिर दूसरे पब्लिकेशन की बुक्स आती हैं जो सीजीएल के स्टूडेंट्स के लिए आती है, उस एरिया से, उन वाली बुक से आप इन वाले टॉपिक को कवर करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से सी ऑप्शन यहाँ पे हो गया, जर्मनी का नॉर्मैंडी जो लेक है वो करेक्टली मैच है, ये और नहीं है, ठीक है। मैच ऑफ द फॉलोइंग इस तरीके से आएगा। अब जो हमने देखा था कि एथनिक ग्रुप जो है वो कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, तो आप यहाँ पे फर्स्ट ही ऑप्शन देखिए ज्यूस दे रखा है आपको, ठीक है। तो ज्यूस कहाँ से थे, इसराइल से थे। तो अब आप यहाँ पे जो मैं आपको बता रही थी कि आपको यहाँ पे एलिमिनेशन मेथड को यूज़ करना है। अब आप देखेंगे कि ज्यूस जो है आपको पता था कि इसराइल के अंदर है, ठीक है। तो यहाँ पे ए के साथ फोर किस किस में है, सी ऑप्शन में है, ए इसमें बी में है और डी में है। तो ए तो आपका पहले ही एलिमिनेट हो गया। अगर इसमें से आपको दूसरा भी कोई सा एथनिक ग्रुप पता होता है, आप बार बार उस चीज़ को रिवाइज करते हैं तो ईजिली हो जाता है आपके लिए दूसरा ऑप्शन एलिमिनेट करना और तीसरे को आप तभी टिक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन जो है वो आपका सही है। ज्यूस जो है वो खासे बिलोंग करते हैं जूडिज्म that is Israel से।
टेडा ग्रुप जो है वो लीबिया, चाद और निजर से, नाइगर से बिलोंग करता है। बेजो जो है वो इजिप्ट, सूडान और एरिट्रिया से। लियोड जो है वो आपका कहाँ से मिलेगा? ईरान से मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप एथनिक ग्रुप के क्वेश्चंस को करेंगे। Last question of today इस यहाँ पे जो है वो आप किस तरीके से करेंगे कि जैसे हमने सीज फायर रिलेटेड देखा कि सीज फायर जो वो सी ऑफ गैलीली से क्रॉस हो रही थी तो वो इंपॉर्टेंट हो गई। तो यहाँ पे जैसे पूछ लिया गया कि इक्वेटर जो है वो कौन सी कंट्री से पास नहीं होता। अब मान लीजिए कि इसराइल है, चलिए इसराइल से तो पास नहीं होता, बट ऐसा कोई एरिया है जो कि अभी न्यूज़ के अंदर और वहाँ से कोई भी Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn, equator जो है वो पास हो रहा है या फिर कोई भी इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस की चीज़ पास हो रही है, तो आपको वो वाली चीज़ें याद रखनी है अच्छी तरीके से। इसको तो आप जब आप मैप बेस अपने क्वेश्चंस करते हैं तब भी करके बैठ जाइए ईजिली, ये मत वेट कीजिए कि कोई कॉन्फ्लिक्ट होगा या फिर कोई न्यूज़ में आएगी बात तभी हम करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे Gabon, Somalia, Equatorial Guinea and Rwanda, तो एक बार आप इसको अटैम्प्ट कीजिए। ओके डन। तो यहाँ पे सही ऑप्शन जो है वो आपका क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन हो जाता है। साउथ अमेरिका की कंट्री कौन सी होगी, इक्वेटर, कोलंबिया, ब्राज़ील, अफ्रीका और एशिया से जो है वो हमारा इक्वेटर पास करता है। तो ये सारी कंट्रीज उनकी हो जाएंगी, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Telegram channel को जाके जरूर ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Give a thumbs up to video और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि और अच्छी से अच्छी वीडियो हम आपके लिए ला सके। Thank you so much.